मित्रों, chipkali को वेदों और पुराणों में बहुत ही ज़्यादा चमत्कारी माना गया है। chipkali चाहे तो आपकी किस्मत बदल सकती है। नवरात्रि के दिनों में chipkali को केवल ये एक चीज़ खिला दो और फिर देखो कैसे आपकी किस्मत चमकती है, आपके हाथों की लकीरें बदलती हैं। मित्रों, नवरात्रि के नौ दिनों में से किसी भी एक दिन आपको ये तरीका आजमाना है। आप सभी की जानकारी के लिए बता दूं, chipkali कीट पतंगे और सब्जियों के पत्ते खाती है। आपको पालक के पांच पत्ते लेना है, उनको माँ अम्बे के चरणों में रखना है। जहाँ पर आपका भगवान का मंदिर है वहाँ पर माता अम्बे का चित्र लगाना है और उन पांचों पत्तों को माता अम्बे के चरणों में रख देना है। अब एक मंत्र का जाप करना है, ओम ह्रीं क्लीं महागौरी धन देही देही नमः स्वाहा। इस मंत्र का 108 बार जाप करना है और जो अभिमंत्रित किए हुए पालक के पत्ते हैं उनको लेकर जहाँ पर chipkali आती है, बल्ब के आसपास, आपके पट्टी के आसपास, आपके जहाँ पर भी आपको दिखती है वहाँ पर उनको लटका देना है। अगर chipkali उन पत्तों को थोड़ा सा भी खा लेती हैं तो फिर देखिए कैसा आपके जीवन में एक ऐसा अद्भुत चमत्कार होगा जो आपकी किस्मत बदल के रख देगा। इस टोटके का उपयोग करने के बाद जिस भी नए कार्य को आप करेंगे उसमें आपको सफलता मिलेगी। घर में पैसा खींचा हुआ चला आएगा, चुंबक की तरह खींचा हुआ चला आएगा। धन प्राप्ति के मार्ग आपके लिए खुलेंगे। पर्स के अंदर पैसा टिकने लगेगा। घर में लड़ाई झगड़े हो रहे हैं तो खत्म हो गए और सुख शांति आपके घर के अंदर बनी रहेगी।